और संजु ये सावन का रहीना जो की जिमचिम बारिस के लिए जाना जाता है और सावन के मास में ही हमारे जितने भी सबूत थे देखो कितनी खोटसोड़त बतलब ये छका और ये मौसम जो पूरा भी हमारे इस टुकड़ी का इस आज के सलामी दल का सहयोग इंद्र देप भी कर रहे हैं पूरी रात बारिस हुई है लेकिन इस समय मानो हमारी प्रकिर्ती भी आज के इस छंडो तोलन में हिस्सा लेने को आ जाना है और ये मानना पड़ता है कि ये देशी आजादी का हम जर्शन बना रहे हैं और दीन चीज कभी जुका हुआ अच्छा नहीं लगता एक शायर के कलम दूसरा शेर का कंगा और दीसरा हमारा तिरंगा जड़ा बहुत संदर बहुत ही वो कहते हैं कि आन पान और सान है हमारा ये तिरंगा और इस दोच के तले हम हमेशा प्रतिपल अपने रास्ट के लिए अपने रास्ट के हित में अपनी जान को कुर्बान करने को आतुर रहते हैं और हमारे पुर्वजों ने हमारे अमर सहीदों ने बिलकुल इसी छंडे के तले अपनी बलिदानी को दिया जिसका परिनाम आज हम सभी के सामने हैं, कि हम एक स्वतंत्र देश के निवासी हैं, तो सबस्द सबस्द नमन करें अपने उन अमर सहीदों को, अमर वलिदानियों को, भारत मा की जद को हम निलाम नहोने देंगे, खाते हैं कसम सुतंतता की हम शान न होने देंगे